तो दोस्तों यहाँ पे मैं WhatsApp को ओपन करने वाला हूँ और जैसे ही मैं WhatsApp को ओपन करूँगा तो यहाँ देखिए मेरा Fingerprint लगा हुआ है। तो आप भी अपने WhatsApp को काफ़ी सिक्योर कर सकते हैं, यहाँ पे अपना Fingerprint लगा सकते हैं अगर आपके मोबाइल में Fingerprint की सुविधा है तो। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखना लास्ट तक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने अपने WhatsApp को बहुत सिक्योर कर रखा है, ये मेरे Fingerprint के अलावा नहीं खुलने वाला है। तो मैं यहाँ पे Fingerprint दूंगा और WhatsApp ओपन हो गया है। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे WhatsApp fingerprint से ओपन हो गया है। ऐसे ही करके आप भी WhatsApp को सिक्योर कर सकते हैं अपना Fingerprint लगा के, क्योंकि दोस्तों काफ़ी सारे हमारे फ्रेंड्स होते हैं तुरंत वो मोबाइल उठाते हैं और WhatsApp चेक करते हैं, या घर परिवार में कई लोग होते हैं जो WhatsApp आपका चेक करते हैं। उन सबसे बचाने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे Fingerprint लगाइए और अपने WhatsApp को यहाँ सिक्योर कर लीजिए। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको थ्री लाइन दिख जाएंगे। तो यहाँ पे जैसे ही थ्री लाइन दिखेंगे, यहाँ पे चार पांच जो ऑप्शन दिख रहे हैं, इनमें सबसे नीचे फ्रेंड्स आपको दिखेगा सेटिंग्स। सेटिंग्स पे एक बार क्लिक करेंगे और सेटिंग्स पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे फिर से काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे हमें अपना अकाउंट दिखेगा सबसे ऊपर, ये दिख रहा है अकाउंट। अकाउंट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे ऊपर हमें दिख रहा है यहाँ पे privacy, security, two step verification, change mobile number, request, account information, delete account. तो फ्रेंड्स यहाँ पे काफ़ी सारे आपको ऑप्शन दिख रहे हैं। यहाँ पे सिक्योरिटी दिख जाता है, इस पे फ्रेंड्स आप यहाँ से अपने WhatsApp को सिक्योर कर सकते हैं, जो कि मैंने अभी ऑफ कर रखा है। अगर आपको आपने अगर अभी तक इसको सिक्योर नहीं किया है तो मुझे बता देना, मैं एक वीडियो और बना दूंगा आपके लिए, वो कमेंट ज़रूर करना। और यहाँ पे प्राइवेसी मिल जाती है, प्राइवेसी पे जैसे ही क्लिक करेंगे फ्रेंड्स काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे नीचे तक। यहाँ देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन है, लेकिन फ्रेंड्स हमें स्क्रॉल डाउन करना है और काफ़ी नीचे तक चले जाना है। और काफ़ी नीचे जाने के बाद यहाँ आपको दिखेगा enable after one minute fingerprint lock. यहाँ फ्रेंड्स लिखा है देखिए fingerprint lock enabled after one minute. यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दिखेगा immediately after one minute, after thirty minute. तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको जो भी अच्छा लगे उस पर ऐसे करके यहाँ पे क्लिक कर देंगे, जैसे कि यहाँ पे, यहाँ पे या यहाँ पे, और यहाँ आपका ऑफ होगा।
यहाँ पे आपका ऑफ होगा अगर आपने Fingerprint नहीं लगा रखा है तो यहाँ जहाँ मन करे वहाँ पे क्लिक करके इसको फ्रेंड्स यहाँ से ऑन कर देंगे और आपका Fingerprint यहाँ पे लग गया है। और ऐसे करके यहाँ से बैक कर देंगे और अब जब भी आप WhatsApp को ओपन करेंगे तो आपका Fingerprint यहाँ पे मांगेगा। तो ऐसे करके आप अपने WhatsApp को काफ़ी सिक्योर कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों।